कौन सा Microscope? Simple microscope. अच्छा, ये क्या चीज़ होती है भाई? Simple Microscope किसको बोलते हैं? तो simple कॉन्वेक्स लेंस होता है ना, उसको अपन simple Microscope बोलते हैं। आपने देखा होगा कि आप जब मैग्नीफाइंग ग्लास यूज़ करते हो, कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करते हो और किसी चीज़ को ऐसे जूम करके देखते हो तो आपको बड़ी चीज़ें दिखाई देती है। तो उस टाइम पे एक सिंगल कॉन्वेक्स लेंस एक Microscope की तरह ही काम कर रहा होता है, लेकिन उसकी पावर बहुत ज़्यादा नहीं होती, मतलब वो बहुत ज़्यादा मैग्नीफिकेशन नहीं कर पाता, इसलिए उसको हम simple Microscope बोलते हैं। अगर हमें ज़्यादा मैग्नीफिकेशन चाहिए तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक से ज़्यादा लेंस यूज़ करने पड़ेंगे, फिर उसको हम बोलेंगे compound microscope. ठीक है, तो पहले हम simple Microscope की बात करते हैं। ये मान लो कि simple Microscope में हमने कॉन्वेक्स लेंस यूज़ किया। एक कॉन्वेक्स लेंस का एक स्पेशल केस होता है कि अगर आप ऑब्जेक्ट को कॉन्वेक्स लेंस के फोकस और पोल के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखोगे तो उससे हमेशा एक वर्चुअल इमेज मिलती है जो कि इरेक्ट होती है। ये वाला केस आपको याद भी रखना है। कोई भी कॉन्वेक्स लेंस एक simple Microscope की तरह कब काम करेगा, जब ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखा जाएगा, उसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा जाएगा। ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखना है, मैंने रख दिया है यहाँ पे। अब इसकी इमेज कहाँ बनेगी वो देखो, एक लाइट रे ए पॉइंट से हम लेंस के ऊपर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट करेंगे, क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है तो ये लाइट रेज को प्रिंसिपल एक्सिस की तरफ मोड़ेगा और ये लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी। ठीक है, फिर एक और लाइट रे लो, उसको ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट कर दो, ये वाली light ray without deviation straight pass होगी। रूल याद है क्या, अगर कोई भी लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट होती है तो वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होगी। अब मान लो इधर से कोई ऑब्जर्वर देख रहा है तो आगे तो ये दोनों लाइट रेज कहीं इंटरसेक्ट करेंगे नहीं, तो रियल इमेज तो बनेगी नहीं। इधर से जो ऑब्जर्वर देख रहा होगा उसको लाइट रेज कहाँ से आती हुई अपीयर होंगी, तो इन दोनों लाइट रेज को देखो बैक ट्रेस करो, क्या करो इनको, इनको बैक ट्रेस करो और जहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेंगी वहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट की एक वर्चुअल इमेज दिखाई देगी। ये पॉइंट होगा ए डैश और इसको प्रिंसिपल एक्सिस से मिला दूंगा तो ये पॉइंट आ गया बी डैश। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। लेकिन इसमें भी एक स्पेशल केस होता है। आपको पता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आपको क्लियर देखना है तो वो कितनी दूरी पे रखा हुआ होना चाहिए, बताओ? 25 सेंटीमीटर पे, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे होना चाहिए। तो अगर मैं ये चाहता हूँ कि इधर से मैं इस लेंस से किसी चीज़ को देख रहा हूँ और मुझे सबसे क्लियर दिखे वो, तो मुझे इस इमेज को लेंस से कितना दूरी पे बनाना चाहिए, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे। तो ये एक स्पेशल केस हो गया ना, इधर उधर नहीं बनाना है मुझे। Simple Microscope की तरह अगर कॉन्वेक्स लेंस को यूज़ करना है तो उस केस में ये इमेज कितना डिस्टेंस पे होनी चाहिए, ये लेंस से 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे होनी चाहिए।
है ना, ये ज़रूरी है, तभी हमको सबसे वो अच्छे तरीके से इमेज दिख रही होगी। अब आपको एक छोटी सी कैलकुलेशन करनी है कि इसका मैग्निफिकेशन कितना है इस कंडीशन में। जब डी डिस्टेंस पे आप इमेज बना रहे हो, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे क्या बनाई जा रही है इमेज, तो इस कंडीशन में इस लेंस का मैग्निफिकेशन कितना है ये आपको कैलकुलेट करना है। यहाँ पे हम जो मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करते हैं उसको हम बोलते हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन। देखो लेंस और मिरर वाले केस में हमने जो मैग्निफिकेशन कैलकुलेट किया था उसका नाम क्या रखा था, लीनियर मैग्निफिकेशन। अभी मैं दूसरे मैग्निफिकेशन की बात कर रहा हूँ जिसको हम बोलते हैं एंगुलर मैग्निफिकेशन। इसको भी हम एम के सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे। इसका फॉर्मूला होता है कि जब आप किसी भी लेंस से इमेज बनाओगे या कोई भी optical instruments हो, अगर आप उसका एंगुलर मैग्निफिकेशन कैलकुलेट कर रहे हो तो इसका फॉर्मूला होगा कि angle made by the image at the optical centre of the lens divided by angle made by the object. जैसे उसमें क्या लेते थे, लीनियर मैग्निफिकेशन में क्या लेते हैं, size of the image divided by size of the object. इसमें क्या करना है, angle made by the image divided by angle made by the object. और कहाँ पे एंगल, ऑप्टिकल सेंटर पे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये है इमेज, तो इमेज के टॉप पॉइंट को आप लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिला दो, तो ये जो यहाँ पे मिलाने पे प्रिंसिपल एक्सिस के साथ में ये जो एंगल बन रहा होगा इसको हम बोलेंगे angle made by the image. और अगर मैं ऑब्जेक्ट के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिला दूं तो ये जो एंगल बनेगा इसको हम बोलेंगे angle made by the object, जो यहाँ पे बराबर आएंगे, इस केस में बराबर है, दोनों एक ही एंगल बन रहे हैं। और अगर मैं, अ, angle made by the image को बीटा के सिंबल से रिप्रेजेंट करूं और angle made by the object इसको मैं अल्फा के सिंबल से रिप्रेजेंट करूं, तो यहाँ पे एम की वैल्यू क्या आएगी, 1 आएगी। लेकिन इससे एक गलत इन्फॉर्मेशन अपने पास आ रही है कि एम की वैल्यू 1 आना इस चीज़ का इंडिकेशन होता है कि इमेज और ऑब्जेक्ट का साइज क्या है, बराबर है। तो हम इसमें एक छोटा सा करेक्शन करते हैं। जब भी आप simple Microscope या compound microscope को स्टडी करते हो, कैलकुलेशंस करते हो, तो हम एक छोटा सा करेक्शन करेंगे। उसमें करेक्शन ये करना है कि ऑब्जेक्ट को हमको डी डिस्टेंस पे कंसिडर करना है, जहाँ पे इमेज बन रही है ना उसी पॉइंट पे हमको ऑब्जेक्ट को शिफ्ट करके कैलकुलेशन करनी होती है। रीजन समझ में आया क्या क्यों? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे शिफ्ट नहीं करूंगा ना इसको, तो मेरे लिए देखो ऑब्जेक्ट के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर में मिलाया तो ये एंगल बना, इमेज के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर में मिलाया वापस ये एंगल बना, तो अल्फा और बीटा सेम आ गए। सेम आने से मैग्निफिकेशन की वैल्यू 1 आएगी, जिसका मतलब होगा इमेज का साइज और ऑब्जेक्ट का साइज बराबर है, जबकि ऐसा तो है नहीं, प्रैक्टिकली ऐसा नहीं है ना। तो आपको ये कर-, करेक्शन करना है छोटा सा। करेक्शन क्या करेंगे, जो ऑब्जेक्ट है उसको शिफ्ट कर दो डी डिस्टेंस पे, मतलब इस लाइन के ऊपर शिफ्टेड मान लेंगे, यहाँ पे मान लिया उसको, एज्यूम कर रहे हैं हम लोग, ये पॉइंट मान लो पी, तो ये अब जो ऑब्जेक्ट है वो है P B dash. P B dash को आपको ऑब्जेक्ट कंसिडर करना है, और इसके टॉप पॉइंट को अगर मैं लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिला दूं तो अब देखो एंगल अलग बनेगा ये, और हाँ ये छोटा हो गया ना, इसको हम अल्फा बोलेंगे, और ये बाकी जो बड़े वाला एंगल है, जैसे इम-, ये इमेज के टॉप पॉइंट को मिलाया था इससे, तो ये वाला एंगल है, इसको हम क्या बोलेंगे, बीटा। तो इस बार बीटा और अल्फा अलग अलग है, तो इस तरीके से कैलकुलेशन करनी है, याद रखना है ये, ठीक है।
तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इस फॉर्मूले को यूज़ करूँगा और कैलकुलेट करूँगा कि इसका एंगुलर मैग्निफिकेशन कितना है। अब बोलोगे सर कैलकुलेट क्या करना है, ये बीटा और अल्फा पुट कर दिया गया आंसर, ये नहीं, यहाँ पे एंगल्स को छोटा माना जाएगा और छोटा मानोगे तो आप क्या लिख सकते हो, मुझे डिस्टेंसेस के टर्म्स में फॉर्मूला चाहिए। अगर एंगल्स को छोटा माना जाएगा तो हम बीटा को टेन बीटा भी लिख सकते हैं और अल्फा को टेन अल्फा भी लिख सकते हैं। ऐसा मान रहे हैं लेट एंगल्स आर स्मॉल, उस कंडीशन में हम क्या लिख सकते हैं, m equals to tan beta और अल्फा को क्या लिख सकते हैं, टेन अल्फा। अब टेन बीटा और टेन अल्फा की वैल्यू आपको डायग्राम से पुट करनी है। यहाँ पे ये वाला जो ट्रायंगल है, कौन सा वाला triangle, P B dash O, इस वाले ट्रायंगल में देखो अगर मुझे टेन अल्फा कैलकुलेट करना है तो मैं क्या लिखूंगा, P B dash upon B dash O. और अगर मुझे इस छोटे वाले ट्रायंगल को देखो, इसमें एंगल बन रहा है बीटा, इसके लिए अगर मुझे टेन बीटा कैलकुलेट करना हो तो मैं क्या लिखूंगा, A B upon B O. समझ में आया क्या? तो टेन बीटा की जगह तो A B upon B O लिख दो, टेन बीटा की जगह A B upon B O लिखेंगे, और टेन अल्फा की जगह क्या लिखना है, P B dash, P B dash upon B dash O लिखना है, P B dash upon B dash O. ये आ गया एंगुलर मैग्निफिकेशन। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ बताओ कि पी बी डैश और ए बी क्या यहाँ पे बराबर होंगे? भाई ऑब्जेक्ट को यहाँ पे शिफ्टेड माना था तो ये ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर ही आएगा पी बी डैश, तो पी बी डैश और ए बी यहाँ पे बराबर है, और अगर यहाँ पे ये बराबर हैं तो ए बी और पी बी डैश को आप कैंसिल कर दो, तो क्या है यहाँ पे ये ऊपर चला जाएगा B dash O upon B O. अच्छा बी डैश ओ क्या है यहाँ पे, B dash O, B dash O का मतलब है distance of the image from the optical centre, जो कि किसके बराबर है, डी के बराबर है। एक बार तो मैं इसको वी लिख रहा हूँ, वी की वैल्यू डी के बराबर है। यह है इमेज की डिस्टेंस v और ये ऑब्जेक्ट रखा था यहाँ पे, ये है u, और दोनों ही नेगेटिव होंगे। तो अगर मैं b डैश ओ की जगह क्या लिख दूं, b डैश ओ की जगह लिख रहा हूं मैं माइनस we, और बी ओ की जगह क्या लिख रहा हूँ, माइनस यू. तो फॉर्मूला क्या बनेगा, minus V upon minus U, यानी कि ये बन गया m equals to V by U. लेकिन इसमें डी तो आया ही नहीं, हमने तो ये देखा था कि डी डिस्टेंस पे इमेज बनेगी और उससे वो क्लियर दिखेगी। तो आप एक काम करो, m का ये जो फॉर्मूला अपने पास आया है सॉल्व करने पे, इसमें d को लाने के लिए हम लेंस फॉर्मूला यूज़ करेंगे। इसके लिए जो लेंस फॉर्मूला है ना उसको यूज़ करेंगे। लेंस फॉर्मूला ये बोलता है कि वन अपॉन एफ बराबर होता है one upon V minus one upon U, क्योंकि मुझे फॉर्मूले के अंदर m भी लाना है, क्योंकि मुझे m को ही रिप्रेजेंट करना है d के टर्म्स में। तो m तो v बाई you के बराबर है, यहाँ पे v बाई you बन ही नहीं रहा है, तो आप एक काम करो v से मल्टीप्लाई कर दो इक्वेशन को, ये बन जाएगा v बाई एफ, ये बन जाएगा वन और ये बन गया v बाई यू. अब मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूँ, देखो इसमें क्या करना है, v की जगह आपको माइनस डी पुट करना है, v की वैल्यू पुट कर रहा हूँ। अब मैं साइन कन्वेंशन यूज़ करते हुए वैल्यू पुट कर रहा हूँ, तो जो फॉर्मूला अपने पास आएगा उसमें दोबारा से बाद में साइन कन्वेंशन यूज़ नहीं करना है। V की वैल्यू क्या है, माइनस डी, तो मैंने लिख दिया, अ, माइनस डी अपॉन एफ।
वन की जगह वन आ जाएगा, और इसकी जगह क्या लिखना है, वी अपॉन यू किसके बराबर है, एम के बराबर है। थोड़ा रीअरेंज कर लो इसको, एम इधर ले आओ उसको उधर ले जाओ, तो एम इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, one plus D upon F आएगा। ये जो अपने पास फॉर्मूला आया है, ये देखो एक स्पेशल केस के अंदर फॉर्मूला है, इसको ध्यान से समझ लो, इसको आगे सीधा यूज करना है। जो compound microscope वाला केस आएगा ना उसमें सीधा इसको यूज करेंगे। केस ये है कि जब भी ऑब्जेक्ट को लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा जाए और फाइनल इमेज कहाँ पे बनाई जाए, डी डिस्टेंस पे, तो उस लेंस का जो मैग्निफिकेशन है वो कितना होगा, one plus D upon F के बराबर होगा। अगर ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आपने कहीं पे रखा है और इमेज कहाँ पे बना रहे हो, डी डिस्टेंस पे, स्पेशल केस है, डी डिस्टेंस पे इमेज बनानी है, उस कंडीशन में उस लेंस का जो मैग्निफिकेशन है उसका फॉर्मूला क्या बनेगा, M equals to one plus D by F. ये याद करना है। अब जैसे compound microscope में अगर ये केस बन रहा होगा किसी लेंस के लिए तो इतना डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा आपको क्या करना है, M equals to one plus D upon F, ये फॉर्मूला यूज कर लेना बाद में। तो simple Microscope का जो मैग्निफिकेशन है उसका फॉर्मूला क्या था, M equals to one plus D upon F E, ठीक है, तो वो फॉर्मूला याद रखेंगे। जो अगला टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे वो है compound microscope. कौन सा microscope, compound microscope. Compound microscope में हम दो लेंस यूज करेंगे। जो लेंस ऑब्जेक्ट की तरफ होगा उसको ऑब्जेक्टिव लेंस बोलते हैं, और जिस साइड से हम देखेंगे उसको हम बोलेंगे आई लेंस, है ना। तो इसमें दो लेंस यूज किए जाते हैं। compound microscope में कितने लेंस होंगे, दो लेंस यूज करने। सपोज करो कि ये पहला लेंस है, यहाँ पे जो लेंस ऑब्जेक्ट की तरफ होता है वो साइज में छोटा होता है, ठीक है। तो ये है ऑब्जेक्टिव लेंस जो ऑब्जेक्ट की तरफ हम रखेंगे, एल ओ से इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, और ये इसका ऑप्टिकल सेंटर है ओ वन, ठीक है। और ये इसका फोकस हम लिख देते हैं यहाँ पे, ये है एफ ओ, दोनों साइड में बराबर डिस्टेंस पे फोकस होता है, तो एफ ओ की जो डिस्टेंस है वो लेंस के दोनों साइड में, यानी focus of the objective lens दोनों साइड में इक्वल डिस्टेंस पे मार्क कर दिया। अगर हम ऑब्जेक्ट को फोकस और इनफाइनाइट के बीच में कहीं भी रखें, इधर आ, आप इसको कहीं भी रख दो, फोकस के आगे आगे कहीं भी रखो, इससे हमेशा एक रियल इमेज बनेगी लेंस के दूसरी साइड में। मान लो कि ये ऑब्जेक्ट है ए बी और इसको मैग्नीफाई करके देखना है आपको। compound microscope क्या करेगा, छोटे जो ऑब्जेक्ट होंगे उनको मैग्नीफाई करके आपको दिखाएगा। आपको ये कैलकुलेट करना है कि कितना मैग्नीफिकेशन मिलेगा जब हम compound microscope यूज़ करेंगे, जिसमें हम दो लेंस यूज़ करते हैं, तो उससे टोटल मैग्नीफिकेशन कितना मिलता है। एक लेंस अगर यूज़ करते हैं उससे मैग्नीफिकेशन कम मिलता है, तो हम दो यूज़ करेंगे तो ज़्यादा मिलेगा। कितना ज़्यादा मिलेगा वो हम कैलकुलेट कैलकुलेट करेंगे और कैलकुलेशन से पता चलेगा वो। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ए बी, पहले हम ये देखते हैं कि इसकी इमेज कहाँ पे बनेगी। तो इससे एक लाइट रे आप प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लेंस के ऊपर इंसिडेंट कर दो। जो भी लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से पास होती है। तो ये वाली जो लाइट रे है ये कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से पास हो जाएगी। फिर एक और लाइट रे ले लो और उसको हम लेंस के ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट करेंगे। कहाँ पे इंसिडेंट करेंगे, लेंस के ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट करेंगे। जो भी लाइट रे लेंस के ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट होती है वो विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होती है। तो ये दोनों लाइट रे जो रिफ्रैक्शन के बाद में आगे की तरफ जा रही है, ये यहाँ पे ये किसी पॉइंट ए डैश के ऊपर इंटरसेक्ट करेंगी। जहाँ भी ये इंटरसेक्ट करेंगी वहाँ पे आपको एक इमेज मिलेगी, उसको हम बोलेंगे रियल इमेज। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रियल में लाइट रेज इंटरसेक्ट कर रही है। फिर यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करके आप इसको प्रिंसिपल एक्सिस से मिला दो तो ये जो पॉइंट मिलेगा यहाँ पे इसको हम बोलेंगे बी डैश। क्या चीज़ समझ में आई कि जो लेंस है उसके सामने फोकस के आगे हमने ऑब्जेक्ट को रखा और उससे एक रियल इमेज बनी। अब जो दूसरा लेंस हम लोग यूज़ करेंगे, जो दूसरा लेंस हम लोग यूज़ करेंगे उसके लिए ये जो इमेज है ये एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। मैंने आपको बताया था कि आप जब एक से ज़्यादा optical instruments यूज़ करते हो तो उसमें क्या होता है, पहला optical instruments जो भी इमेज बनाता है वो अगले optical instruments के लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करती है। फिर उसके आगे और भी अगर optical instruments है तो वो सेकंड जो optical instruments है वो जो भी इमेज बनाएगा वो अगले optical instruments के लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो इमेज बनी है, ये जो इमेज है ए डैश बी डैश, ये जब आगे मैं एक और लेंस रखूंगा जिसको हम आई लेंस बोलेंगे, जिस साइड से हम देखेंगे इसको ऑब्जेक्ट की इमेज को, उसके लिए ये वाली जो इमेज है ये एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। अब मैं उसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। अच्छा, आई लेंस को आपको इस तरीके से एडजस्ट करना है, यहाँ पे आई लेंस को इस तरीके से एडजस्ट करना है कि ये जो इमेज है ये उस लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाए, ताकि उससे एक मैग्नीफाइड इमेज हमको मिले। हमने पढ़ा था कि जो simple Microscope होता है, यानी कि एक simple कॉन्वेक्स लेंस एक simple Microscope की तरह काम करता है। अगर आप उसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट रखते हो तो उससे एक मैग्नीफाइड इमेज मिलती है, जिसका मैग्नीफिकेशन कितना होता है, एम इक्वल्स टू, याद करो M equals to one plus D upon F E, ये उसका मैग्नीफिकेशन होता है। तो यहाँ पे ये जो इमेज बनी है जो कि ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई है, क्योंकि ये आई लेंस के लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी और हमें इसकी और ज़्यादा मैग्नीफाइड इमेज चाहिए ताकि हम बड़ी इमेज देख पाएँ। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो आई लेंस है उसको इस तरीके से एडजस्ट करना है कि ये इमेज उस आई लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में आ जाए। ठीक है, और फिर उससे हम डी डिस्टेंस पे इमेज बनाएंगे ताकि हमको वो क्लियर दिखाई दे, जो कि मैग्नीफाइड इमेज होती है, बड़ी इमेज बनती है, और उसको डी डिस्टेंस पे इसलिए बनाया जाता है ताकि हमको क्लियर दिखाई दे। तो आपको जो आई लेंस है इसको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पे मैं आई लेंस ले रहा हूँ, आई लेंस कंपेरेटिवली साइज में बड़ा होगा, तो ये जो आई लेंस है इसको मैंने इस तरीके से एडजस्ट किया, इसकी पोजीशन को इस तरीके से एडजस्ट किया कि इसका जो फोकस है वो आगे आ गया इधर, मतलब यह है आई लेंस का फोकस, ये है आई लेंस, और ये जो इमेज बनाई है ऑब्जेक्टिव लेंस ने, ये आई लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पे आ गई। ठीक है, अच्छा, दोनों साइड में बराबर डिस्टेंस पे फोकस होता है, तो जितना डिस्टेंस पे इधर फोकस दिखाया उतना ही डिस्टेंस पे इधर भी फोकस मार्क करेंगे। ये हो गया आई लेंस का फोकस।
अब ये जो इमेज बनी है जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई थी, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए, सॉरी आई लेंस के लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी, तो अब हम इसकी इमेज देखेंगे कि इसकी इमेज कहाँ पे बनेगी। तो एक लाइट रे मैं ए डैश पॉइंट से प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ले रहा हूँ। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइट रे इंसिडेंट करोगे, रिफ्लेक्शन के बाद में कहाँ से पास होगी, फोकस से पास होगी, तो ये लाइट रे फोकस से पास हो जाएगी। फिर एक लाइट रे और लेंगे और उसको हम ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट करेंगे, ये वाली light ray without deviation straight pass हो जाएगी। अब ये दोनों लाइट रे देखो एक दूसरे से डाइवर्ज हो रही है, दूर होती जा रही है, तो आगे कहीं पे मिलेंगे नहीं। तो अगर इधर से कोई ऑब्जर्वर देख रहा होगा तो उसको ये दोनों लाइट रेज कहाँ से आती हुई अपीयर होंगी, तो ब्रेन क्या करेगा, इसको बैकट्रेस करेगा दोनों लाइट रेज को, और जहाँ पे ये इंटरसेक्ट करेंगी वहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट की इमेज दिखाई देगी। मान लो ये यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है सपोज करो, तो यहाँ पे ए पॉइंट की ए डैश पॉइंट की इमेज बनेगी जिसको मैं ए डबल डैश लिख रहा हूँ। फिर इसको आप प्रिंसिपल एक्सिस से मिला दो एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करके, तो ये पॉइंट कौन सा आएगा, ये आएगा बी डबल डैश। ये है ए डबल डैश और ये पॉइंट कौन सा होगा, बी डबल डैश। तो इमेज कौन सी बनी है यहाँ पे, A double dash B double dash. ये फाइनल इमेज है जो हमको दिख, दिखने वाली है। अच्छा, यहाँ पे आपको पूछा जाएगा कि मैग्निफिकेशन कितना हुआ। तो मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करने के लिए आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जब भी हम मैग्निफिकेशन कैलकुलेट करते हैं तो माइक्रोस्कोप हो या टेलीस्कोप हो, उसके लिए हमेशा एंगुलर मैग्निफिकेशन कैलकुलेट किया जाता है। कौन सा मैग्निफिकेशन, एंगुलर मैग्निफिकेशन। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, एंगुलर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होगा angle made by the image at the optical centre of the lens, जिसको हम बीटा से रिप्रेजेंट करेंगे, divided by angle made by the object at the optical centre of the lens, जिसको हम अल्फा से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये फॉर्मूला हो गया इसका। अच्छा, यहाँ पे अल्फा और बीटा कौन से एंगल है वो हम डायग्राम के अंदर डिफाइन करेंगे। ये देखो इमेज का जो टॉप पॉइंट है, ये जो फाइनल इमेज है, इसके टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिला दो, ये जो एंगल बनेगा इसी को हम बोलेंगे बीटा। इमेज के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिलाने पे जो एंगल बनता है प्रिंसिपल एक्सिस के साथ, उसी को हम क्या बोलते हैं, बीटा। अच्छा, अल्फा कौन सा एंगल होगा, तो याद करो अल्फा फाइंड करने के लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, जो ऑब्जेक्ट है उसको आई लेंस से डी डिस्टेंस पे आपको शिफ्ट करना है। देखो एक चीज़ याद रखो, जो इमेज बनाते हैं हम आई लेंस से माइक्रोस्कोप के अंदर, वो डी, डी डिस्टेंस पे ही बनाते हैं, और उसी डिस्टेंस पे आपको ऑब्जेक्ट को कंसिडर करना होता है। या ऐसे मान लो कि जहाँ पे इमेज बनी है उसी लाइन के अलोंग, उसी लाइन के ऊपर आपको ऑब्जेक्ट को रखना होता है। ये हम एक छोटा सा इसमें करेक्शन करते हैं हमेशा जब भी simple Microscope या compound microscope स्टडी करेंगे। तो ये जो ऑब्जेक्ट है इसको सपोज करो मैंने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया, ऑब्जेक्ट अब रखा गया है कहाँ पे, ये बी डबल डैश पॉइंट है, यहाँ पे मैंने ऑब्जेक्ट को रख दिया, और इस पॉइंट को हम कुछ नाम दे देते हैं, जैसे इसको नाम दे दिया सी। तो सी बी डबल डैश को आपको ऑब्जेक्ट कंसिडर करना है। ऑब्जेक्ट आपके लिए कौन होगा अब, सी बी डबल डैश। अब इस ऑब्जेक्ट के टॉप पॉइंट, इसका जो टॉप पॉइंट है उसको लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिला दो। ये देखो लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से आप इसको मिलाओगे तो ये ऐसे मिलेगा, और ये जो एंगल बनेगा इसको हम क्या बोलेंगे, अल्फा। ये वाला एंगल है अल्फा। डायग्राम समझ में आया क्या? जो फाइनल इमेज बनी है वो है A double dash B double dash, ठीक है। इसके टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिलाओगे तो एंगल बनेगा बीटा, और जो ऑब्जेक्ट है उसको हम उस लाइन पे शिफ्ट कर लेंगे जहाँ पे इमेज बन रही है। या ऐसा मान लो कि आई लेंस से डी डिस्टेंस पे इसको ऑब्जेक्ट को रखा हुआ माना जाएगा, इसलिए उसको ऑब्जेक्ट के यानी कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट माना जा रहा है सी बी डबल डैश, और इसके टॉप पॉइंट को जब आप लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिलाओगे तो जो एंगल बनेगा प्रिंसिपल एक्सिस, एक्सिस के साथ, एक्सिस के साथ उसको हम क्या बोलेंगे, अल्फा बोलेंगे। अच्छा, ये इतना काम हो गया, डायग्राम में हमने अल्फा और बीटा को मार्क कर दिया। अब यहाँ पे एंगल हमेशा छोटे माने जाते हैं, इसलिए हम बीटा और अल्फा को टेन बीटा और टेन अल्फा भी लिख सकते हैं। इसको लिखा हमने टेन बीटा और इसको हम क्या लिख देंगे, टेन अल्फा लिख देंगे। अब टेन बीटा की वैल्यू, अ, इस डायग्राम से आपको पुट करनी है। तो इस डायग्राम के अंदर ये वाला जो ट्रायंगल है जिसमें ये बीटा एंगल बन रहा है, अगर मैं इसके लिए टेन बीटा कैलकुलेट करूं तो बताओ टेन बीटा क्या आएगा, A double dash B double dash upon B double dash O two, A double dash B double dash upon B double dash O two आएगा। और अगर मुझे टेन अल्फा फाइंड करना हो तो इस वाले ट्रायंगल में मैं देखूंगा अल्फा इसी ट्रायंगल के अंदर एंगल है, तो आपको लिखना है टेन अल्फा इक्वल्स टू क्या लिखोगे, C B double dash upon B double dash O two, C B double dash upon B double dash O two. ये चीज़ समझ में आई क्या? अब ये दोनों वैल्यूज उठा के आप इस इक्वेशन में पुट कर दो। एम इक्वल्स टू क्या लिखोगे, टेन बीटा की जगह लिखना है A double dash B double dash upon B double dash O two divided by क्या करेंगे, C B double dash upon B double dash O two. देखो यहाँ पे B double dash O two आपस में कैंसिल हो जाएगा और फाइनली आंसर क्या आएगा, M equals to A double dash B double dash upon C B double dash. अच्छा, सी बी डबल डैश किसके बराबर है यहाँ पे, C B double dash A B के बराबर ही है। यहाँ पे जो ए बी है और जो सी बी डबल डैश है ये आपस में बराबर है, C B double dash A B के बराबर ही है। अगर आप ऐसा लिख सकते हो, C B C B double dash को ए बी लिख सकते हो, तो ये वाला फॉर्मूला है, इसको आप लिख सकते हो, ये इक्वेशन बनी है, इसको हम लिखेंगे A double dash B double dash upon A B, ऐसा भी लिख सकते हो, एक ही बात है, साइज लिखी जा रही है यहाँ पे। समझ में आ रहा है क्या? अच्छा, अब आपको ये कैलकुलेट करना है कि मैग्निफिकेशन कितना मिला, थोड़ा और simple करेंगे इस फॉर्मूले को। तो उसके लिए मैं देखो यहाँ पे ए डैश बी डैश से इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रहा हूँ, मतलब एम इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं A double dash B double dash upon A dash B dash. A dash B dash से मैं मल्टीप्लाई भी करूंगा और डिवाइड भी करूंगा साथ साथ। ये, ये वाली जो इक्वेशन थी ना, इसको हमने ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई किया और डिवाइड किया, दोनों एक साथ काम किए। अच्छा, ये, ये जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा है यहाँ पे, A double dash B double dash upon A dash B dash. एक चीज सोच के बताओ कि ये जो आई लेंस है, आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, A dash B dash. Eye lens के लिए इमेज कौन है, A double dash B double dash. ये मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, A double dash B double dash यानी कि size of the image, A dash B dash यानी साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट, कौन से वाले लेंस के लिए, आई लेंस के लिए। तो इसको मैं लिख सकता हूँ कि ये magnification of the eye lens है।
A double dash B double dash upon A dash B dash क्या है, आई लेंस का मैग्निफिकेशन है, तो उसको मैंने एम ई लिख दिया अलग दिखाने के लिए। और A dash B dash upon A B ये क्या चीज़ है, तो ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए ऑब्जेक्ट है ए बी, इमेज है ए डैश बी डैश, तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसके लिए A dash B dash upon A B क्या होगा, A dash B dash upon A B क्या होगा बताओ, ये होगा magnification of the objective lens. किसके बराबर होगा ये, magnification of the objective lens के बराबर होगा ये। तो फाइनल जो मैग्निफिकेशन आया उसका फॉर्मूला बन गया M equals to M E into M O, यानी कि जो मैग्निफिकेशन है ऑब्जेक्टिव लेंस का और आई लेंस का, उनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो टोटल मैग्निफिकेशन के बराबर होता है। सपोज करो कि जो पहला लेंस है वो किसी ऑब्जेक्ट की इमेज को पाँच गुना बड़ा करता है और जो सेकंड लेंस है वो किसी ऑब्जेक्ट की इमेज को छः गुना बड़ा करता है, तो टोटल मैग्निफिकेशन कितना मिलेगा, फाइव इंटू सिक्स मतलब थर्टी, मतलब थर्टी टाइम्स बड़ी इमेज आपको दिखाई देगी। समझ में आया क्या ये? तो एक चीज़ तो ये याद रखनी है, कई बार क्या होता है कि आपको ये बताया जाता है सीधा सीधा कि ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन इतना है, आई लेंस का मैग्निफिकेशन इतना, इतना है, तो बताओ कि टोटल मैग्निफिकेशन कितना हुआ। तो आपको उन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना, ऑब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस का जो मैग्निफिकेशन है उनका मल्टीप्लिकेशन किसके बराबर होगा, टोटल मैग्निफिकेशन के बराबर आएगा ये। ठीक है, अच्छा थोड़ा और सॉल्व करते हैं इसको। ये कौन सा लेंस है, ऑब्जेक्टिव लेंस, और ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए अगर मैं लीनियर मैग्निफिकेशन लिखूं तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, याद करो। ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए लिख रहा हूँ M O equals to, lens के लिए मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है वी अपॉन यू, याद आया क्या, M equals to V upon U होता है लीनियर मैग्निफिकेशन। अच्छा, क्योंकि मैं ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए फॉर्मूला लिख रहा हूँ तो मैं इसको वी ओ लिख देता हूँ, इसको यू ओ लिख देता हूँ। वी ओ यहाँ पे पॉजिटिव होगा क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसके लिए जो इमेज है वो आगे की तरफ बन रही है, इसलिए इसकी जो डिस्टेंस आएगी वी ओ वो क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी, और ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस है यू ओ वो क्या आएगी, नेगेटिव, तो यू ओ नेगेटिव होगा, वी ओ क्या होगा, पॉजिटिव। तो ये हो गया magnification of the objective lens. इसी तरीके से आई लेंस का मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लिखेंगे और ये हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। याद करो ये एक स्पेशल केस है, आई लेंस के सामने ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखा है, फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में रखा हुआ है, इमेज कहाँ पे बनाई जा रही है, डी डिस्टेंस पे। तो इस कंडीशन में ये एक simple Microscope की तरह काम करेगा आई लेंस, और इसका मैग्निफिकेशन कितना होगा, तो इसका मैग्निफिकेशन होगा M E equals to one plus D upon F E. F E क्यों लिखा, क्योंकि आई लेंस की फोकल लेंथ लिखनी है इस फॉर्मूले में। तो अपने पास ऑब्जेक्टिव लेंस का मैग्निफिकेशन भी आ गया और आई लेंस का मैग्निफिकेशन भी आ गया, ये दोनों यहाँ पे पुट कर दो, ये आपका फाइनल आंसर है। Magnification of a compound microscope equal to M O की जगह मैं लिखूंगा minus V O upon U O, और एम ई की जगह क्या पुट करना है, one plus D upon F E. तो ये अपने पास फाइनल आंसर आ गया। ये है magnification of the compound microscope, ये उसका फॉर्मूला आ गया। ठीक है, अच्छा अगर आपको ये पूछ ले कि बताओ compound microscope में दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस कितनी रखी होगी आपने, तो ये वाली डिस्टेंस कितनी है, इस लेंस से इमेज की डिस्टेंस कितनी है, वी ओ, और ये इमेज, ये जो आई लेंस है उसके लिए एक ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। तो इसका मतलब ये है कि आई लेंस के लिए एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, यू, यू बोलते हैं, और क्योंकि आई लेंस के लिए लिखा जा रहा है इसलिए इसको यू ई बोलेंगे। तो ये है वी ओ, ये है यू ई। आप दोनों लेंस के लिए लेंस फॉर्मूला अप्लाई करो, आप दोनों जो लेंस है ना उनके लिए लेंस फॉर्मूला अप्लाई करो, और लेंस फॉर्मूला अप्लाई करके क्या करो, इसके लिए वी ओ कैलकुलेट कर लो और इसके लिए यू ई कैलकुलेट कर लो, और दोनों का एडिशन कर लो, दोनों को ऐड कर लो, तो वो आएगा length of the microscope tube के बराबर। मतलब length of the microscope tube का फॉर्मूला होगा वी ओ प्लस यू ई। अगर आपको किसी भी माइक्रोस्कोप की लेंथ कैलकुलेट करनी है या दोनों लेंस के बीच का डिस्टेंस फाइंड करना है, माइक्रोस्कोप की लेंथ यही होती है, दोनों लेंस के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना वो माइक्रोस्कोप की लेंथ बोली जाती है। तो माइक्रोस्कोप की जो लेंथ होगी वो किसके बराबर होगी, वी ओ प्लस यू ई के बराबर होगी। किसके बराबर होगी, वी ओ प्लस यू ई। आया क्या समझ में ये? देखो क्या क्या चीज़ें इसमें काम की है जो हमको विशेष तौर पे, स्पेशल तौर पे याद रखनी है। पहली चीज़ कि compound microscope में जो मैग्निफिकेशन आपको मिलेगा वो M E into M O के बराबर होगा, मतलब दोनों लेंस का जो मैग्निफिकेशन है उनका मल्टीप्लाई होके आपको टोटल मैग्निफिकेशन मिलेगा। दूसरी बात याद रखनी है कि मैग्निफिकेशन का ये जो फॉर्मूला है M equals to minus V O upon U O into one plus D upon F E, इस फॉर्मूले को जब भी आप यूज़ करोगे न्यूमेरिकल्स वगैरह के लिए तो आपको साइन कन्वेंशन यूज़ नहीं करना है, क्योंकि साइन कन्वेंशन ऑलरेडी हम इसमें यूज़ कर चुके हैं। कहाँ पे यूज़ किया, देखो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला तो ये था मैग्निफिकेशन का V upon U, U negative क्यों पुट किया है, क्योंकि यू नेगेटिव होगा, हमेशा जो यू है वो नेगेटिव होता है, तो इसको नेगेटिव सिंबल के साथ में इसीलिए पुट किया है। तो मैंने साइन कन्वेंशन तो यहाँ यूज़ कर ही लिया, और ये वाला फॉर्मूला जब डिराइव किया था तो याद करो इसमें भी हमने साइन कन्वेंशन यूज़ किया था, है ना, डी की वैल्यू नेगेटिव पुट करके सॉल्व किया था। तो इस तरीके से यहाँ पे भी साइन कन्वेंशन यूज हो चुका है। तो ये जो फाइनल फॉर्मूला है इसको डायरेक्टली यूज़ करना है, मतलब आपको बताया जाएगा कि एक compound microscope है, उसके लिए ऑब्जेक्टिव लेंस की फोकल लेंथ इतनी है, आई लेंस की फोकल लेंथ इतनी है, और इतना डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट रखा गया है, इतना डिस्टेंस पे इमेज बन रही है पहले लेंस से, वी ओ और यू ओ अगर आपको पता हो, और अगर नहीं पता होगा तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं लेंस फॉर्मूला अप्लाई करके। तो ये सारा, ये सारा डेटा जब आप इसमें पुट करोगे, सारी वैल्यूज पुट करोगे, तो आपको दोबारा साइन कन्वेंशन नहीं लगाना है फिर। और तीसरी चीज़ आपको पूछी जा सकती है कि length of the microscope tube का फॉर्मूला क्या होगा या कितनी होगी, तो L equals to V O plus U E, ये फॉर्मूला होगा length of the microscope tube का या लेंथ ऑफ द माइक्रोस्कोप का। इसमें हाँ, इसमें एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है compound microscope में, एक, एक छोटा क्वेश्चन कई बार पूछते हैं कि इसमें हमने ऑब्जेक्टिव लेंस को छोटा क्यों रखा है। ऑब्जेक्टिव लेंस को छोटा इसलिए रखा है ताकि फील्ड ऑफ व्यू इंक्रीज हो। भाई जिस भी ऑब्जेक्ट को आप माइक्रो, माइक्रोस्कोप से देखोगे, जिस भी ऑब्जेक्ट को माइक्रोस्कोप से देखा जाएगा उसका बड़ा एरिया हम माइक्रोस्कोप से देख पाएँ। ऐसा नहीं हो कि भी ऑब्जेक्ट बड़ा होकर तो दिख रहा है लेकिन उसका छोटा ही पार्ट हमको दिख रहा होगा माइक्रोस्कोप से। भाई जैसे छोटा सा कोई ऑब्जेक्ट है, इतना सा कोई ऑब्जेक्ट है, वो इतना बड़ा होकर दिख रहा है माइक्रोस्कोप से, लेकिन अगर उसका हाफ पार्ट ही आपको दिख रहा है माइक्रोस्कोप से, भाई तब तो फिर फ़ायदा ही नहीं हुआ ना। हमको तो पूरा ऑब्जेक्ट भी दिखना चाहिए और साथ में मैग्नीफाई होकर भी दिखना चाहिए। तो इसलिए हम क्या करेंगे, फील्ड ऑफ व्यू इंक्रीज करने के लिए जो आई लेंस है और सॉरी ऑब्जेक्टिव लेंस है उसको हमेशा छोटी साइज़ का लेंगे, उसका अपर्चर हमेशा छोटा होगा। इसको छोटा लेंस लेने से फील्ड ऑफ व्यू इंक्रीज होता है। तो अगर आपको रीजन पूछा जाए ना कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है इसको छोटा क्यों रखा गया है, इसको भी बड़ा ही ले लेते इसकी तरह, तो वो इसलिए रखा गया है ताकि फील्ड ऑफ व्यू इंक्रीज हो, जिस ऑब्जेक्ट को देखा जा रहा है मैग्नीफाई करके उसका बड़ा एरिया हम देख पाए माइक्रोस्कोप से, इसलिए हम जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसका साइज हमेशा छोटा लेंगे। तो पेज नंबर 85 के ऊपर आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ देखो, एक compound microscope uses an objective lens of focal length 4 centimeter and eyepiece lens of focal length 10 centimeter. An object is placed 6 centimeter from the objective lens. Calculate the magnifying power of the compound microscope. Also calculate the length of the microscope. हाँ, क्या क्या दे रखा है? compound microscope की बात हो रही है, uses an objective lens of focal length 4 centimetre. Objective lens की फोकल लेंथ कितनी है? 4 centimetre. Focal length of the objective lens ये है 4 सेंटीमीटर। कितना डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट को रखा गया है? ऑब्जेक्टिव लेंस के सामने कितना डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट को रखा है? 6 सेंटीमीटर बोला गया है क्वेश्चन में। An object is place 6 centimetre, मतलब यू ओ कितना है? माइनस सिक्स सेंटीमीटर लिख देता हूँ इसको, क्योंकि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को हमेशा नेगेटिव लिया जाता है। इसमें और क्या दे रखा है? अच्छा, eye piece lens of focal length 10 centimetre, जो आई लेंस है उसकी फोकल लेंथ कितनी है? 10 सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा, इसके बाद में हाँ, compound microscope का मैग्निफिकेशन और length of the microscope tube आपको पूछा जा रहा है। देखो सबसे पहले मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला कौन सा लगाओगे? M equals to minus V O upon U O into one plus D upon F E. आपको एफ ई तो दे रखा है लेकिन वी ओ और यू ओ ये, ये पता नहीं है। अच्छा, यू ओ पता है, वी ओ पता नहीं है, तो वी ओ कैलकुलेट करना पड़ेगा। और वी ओ कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है? ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए लेंस फॉर्मूला अप्लाई करना है। कौन से लेंस के लिए? ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए फॉर्मूला होता है one upon F O equals to one upon V O minus one upon U O. आपको कैलकुलेट करना है वी ओ, इसको इधर ले आओ, बाकी एक साइड में ले आओ, इसको इधर ले जाते हैं, तो ये बन जाएगा one upon F O plus one upon U O. Values put करो, क्या आता है देखें। एफ ओ की वैल्यू कितनी है? 4 सेंटीमीटर, तो 4 पुट कर दिया, प्लस 4 पुट करेंगे क्योंकि आपको पता है भाई माइक्रोस्कोप के अंदर दोनों ही लेंस कौन से होते हैं? कॉन्वेक्स होते हैं, और कॉन्वेक्स लेंस के लिए फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव ही होती है, ठीक है। तो ये प्लस 4 ही पुट करेंगे। यू ओ की वैल्यू आपको नेगेटिव पुट करनी है, माइनस कितना? 6, तो ये आएगा एलसीएम लेने के बाद में ट्वेल्व और थ्री माइनस टू, ये वन बाई ट्वेल्व, यानी वी ओ कितना आ गया? ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो वी ओ की वैल्यू आ गई ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो अब इसमें फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो, तो एम इक्वल्स टू ये है ट्वेल्व, यू ओ कितना है माइनस सिक्स लिखना है या सिक्स लिखना है? हाँ, क्योंकि साइन कन्वेंशन यूज कर चुके हैं, अब दोबारा नहीं लगाना है। अच्छा इसमें क्यों लगाया फिर? क्योंकि ये तो लेंस फॉर्मूला है, इसमें तो लगाना ही है, इसमें नहीं लगाना, इसमें नहीं लगाएंगे। तो minus twelve upon six into one plus D कितना होता है? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। डी क्या होता है? Least distance of distinct vision, जिसको हम ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर डिस्टेंस मानते हैं, और मतलब सबसे क्लियर आपको कहाँ पे दिख रहा होता है उसको डी बोला जाता है, उस डिस्टेंस को डी बोलेंगे। एफ ई कितना है? टेन। तो इसको सॉल्व कर लो, ये आपका आंसर आ जाएगा। माइनस टू इंटू ये कितना आएगा? Thirty five upon ten. Solve करोगे तो क्या आएगा? माइनस सेवन। अच्छा माइनस सिंबल क्या बता रहे हैं यहाँ पे? एम की वैल्यू नेगेटिव आ रही है, तो एम की वैल्यू नेगेटिव आना इस चीज़ का इंडिकेशन है कि जो इमेज बनेगी फाइनल इमेज वो ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में इन्वर्टेड बनेगी। आपको याद रखना है कि माइक्रोस्कोप से जब भी किसी ऑब्जेक्ट को देखा जाता है उसकी इमेज हमेशा इन्वर्टेड आपको दिखाई देगी, उल्टा दिखेगी। तो अगर आपको सीधी इमेज बनानी है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? ऑब्जेक्ट को उल्टा रखना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट उल्टा रखोगे तो उसकी सीधी इमेज बन जाएगी। भाई सीधा रखा तो इमेज 180 डिग्री से घूम गई, मतलब उल्टा इमेज बनी। अगर उल्टा ऑब्जेक्ट रखोगे तो उसकी इमेज सीधी बन जाएगी, 180 डिग्री से घूम जाएगी वो इमेज। तो माइनस का सिंबल ये बता रहा है कि इमेज इज इन्वर्टेड। और सेवन क्या बता रहा है यहाँ पे कि इमेज सेवन टाइम्स बड़ी दिखाई देगी ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में। जो ये माइक्रोस्कोप यूज किया जा रहा है ये इमेज को सेवन टाइम्स बड़ा करके आपको दिखाएगा। ठीक है, ये इसका आंसर है। ठीक है, एक चीज और पूछिए, length of the microscope tube, उसका फॉर्मूला होता है वी ओ प्लस यू ई। तो वी ओ तो हमने कैलकुलेट कर लिया है यहाँ पे, यू ई कैलकुलेट करो। तो एक चीज बताओ, आई लेंस के सामने कितना डिस्टेंस पे इमेज बनाई जाती है? आई लेंस के सामने कितना डिस्टेंस पे इमेज बनाई जाती है? डी डिस्टेंस पे, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे। तो आई लेंस के लिए आपको दो चीजें पता है, एक तो उसकी फोकल लेंथ पता है, देखो फोकल लेंथ गिवन है, आई लेंस की फोकल लेंथ कितनी है? 10 सेंटीमीटर, और उसके लिए जो इमेज बनेगी उसके डिस्टेंस भी आपको पता है, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे इमेज बनानी है। तो आप आई लेंस के लिए अगर, अ, लेंस फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो हम लिखेंगे one upon F E equals to one upon V E minus one upon U E, और इसमें आपको यू ई फाइंड करना है, तो यू ई वाले टर्म को इधर ले आओ, बाकी उधर रखो। तो वैल्यूज पुट करने के बाद में वन अपॉन यू ई कितना आएगा, तो वी ई की वैल्यू आपको 25 सेंटीमीटर लेनी है। अच्छा एक चीज़ बताओ, जो आई लेंस होता है उसके इधर इमेज बनती है, जिस साइड में उसके लिए ऑब्जेक्ट होता है, एक तरह से ए डैश बी डैश जो इमेज थी उसी साइड में इमेज बनती है, तो यू और वी दोनों ही क्या होंगे उसके लिए नेगेटिव होंगे, तो आपको नेगेटिव वैल्यूज के साथ में ये पुट करना है। तो वी ई कितना है माइनस ट्वेंटी फाइव और एफ ई कितना है एफ ई तो अच्छा, यू ई की वैल्यू तो अपने आप निकल के आ जाएगी नेगेटिव, आपको वी ई की वैल्यू नेगेटिव पुट करनी है। और एफ ई कितना है यहाँ पे, एफ ई है 10, तो ये तो प्लस टेन ही लिखेंगे क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस है। एलसीएम लेके सॉल्व करो कितना आएगा, 50 एलसीएम ले लो तो ये आएगा वन अपॉन यू ई कितना, ये आएगा माइनस टू, ये आएगा माइनस, अ, फाइव और ये हो गया minus seven by fifty, minus seven by fifty. और अगर उल्टा करोगे तो यू ई कितना आएगा, इधर लिख रहा हूँ देखो, यू ई अपने पास आएगा minus fifty by seven centimetre. तो length of the microscope tube, इसका फॉर्मूला होगा V O plus U E. V O कितना था, 12 सेंटीमीटर, और यू ई कितना है, फिफ्टी बाई सेवन। अच्छा ये माइनस में मत पुट कर देना क्योंकि आप लेंथ कैलकुलेट कर रहे हो कि दोनों लेंथ के बीच में डिस्टेंस कितनी है, तो वो तो पॉजिटिव ही पुट करोगे ना दोनों वैल्यूज, तो इसमें नेगेटिव सिंबल मत लगा देना। ये जितना भी आएगा, कितना आएगा ये 84 यानी 134 क्या, ये लो, ये आपका फाइनल आंसर होगा।